Hello parents, आज हम जिस topic की बात करेंगे वो है fundamental right के details में इन सभी articles को देखना Last video में हमने 6 categories of fundamental right यानि मौलिक अधिकारों की देखी थी और हमने वहाँ पर ये भी देखा था कि इन 6 अधिकारों में किस तरह से division किया गया है आज हम उनी articles को थोड़े detail में देखेंगे और आपको पता है कि fundamental right के जो articles हैं जो अनुक्षेद हैं वो exam के लिए बहुत ही important है यहाँ से काफी important questions exams की point of view से बनते हैं तो यहाँ पर आज जब हम बात करेंगे वो है right to equality की यानि समानता के अधिकार की समानता के अधिकार को हमारी समविधान में fundamental right में अनुशेद 14 to 18 यानि article 14 to 18 में रखा गया है right to equality का title है और यहाँ पर article 14 में जहाँ पर कानूनी समानता की बात की गई है वही article 15 में किसी भी प्रकार के जो विवेद हैं उनके विविन जो आधार है वो बताए गए हैं कि उनके वेसिस पे discrimination नहीं होना चाहिए article 16 में समानता यानि प्रजभा के अधार पे सभी को opportunity दी जए 17 में कहा गया है छुआ छूत को खतम किया जए और 18 में कहा गया है उपाध्यों का अंत किया जाए अब एक एक करके इन articles को हम यहाँ पर देखेंगे जो हमारा पहला यहाँ पे equality का article है right equality में वो है article 14 यानि की equality before law इस article में यदि कानूनी समानता की बात की जाए तो इसमें दिया गया है equality before the law and equal protection of the law कानून की समक्ष समता और कानून की समान संडक्षन यहाँ पर यहाँ बताया गया है कि जैसे भारत एक विविद्धा पूर्ण देश है और यहाँ पर इन diversity में social जो imbalance है वो भी साब दिखाई देता है कोई बहुत अमीर है कोई बहुत गरीब है तो यहाँ पर कानून का समान संडक्षन से ततपर है कि कानून जो है वो सभी के लिए बराबर होगा चाहे वो कोई बहुत पैसे वाला इंसान हो चाहे वो कोई रिक्षे वाला हो वहाँ पे जो कानून किसी भी अपराद के लिए मालीच बनाए गए हैं तो दोनों ही केटेग्रेस के लिए इकल होंगे कानून के समक्ष समता यानि Equality Before Law से यहाँ पे तातपर है कि कानून के सामने सब बराबर है यहाँ पे कानून जो हमारा विधी है वो किसी भी आधार पर किसी व्यक्ति विशेश में किसी भी तेरे का डिफ्रेंशेशन नहीं करता अब यहाँ पे Equality Before Law में यानि सभी को समान तात से कानूनी आधिकार प्रोबाइट करवाएगे और Article 15 में कहा गया यानि कि निम्रकी ताधारों पे किसी भी प्रकार का प्रतिशेड नहीं किया जाएगा Article 15 में यह जो आधार हैं यह एक्जाम में पूछे जाते हैं आपको याद रखना यह 5 बेसिस हैं यह 5 क्या हैं जैसे कि एक है Religion यानि कि धर्म दूसरा है Race यानि मूलवंश तीसरा है Cast यानि चाती चौतर है Sex यानि Link और पांचवा है Place of Birth यानि के जन्मिस्थान तो किसी भी व्यक्ति में यहाँ पे इन पांचों आधार पर धर्म मूलवंश जाती लिंग और जन्म के आधार के जो जन्मिस्थान है उसके आधार पे किसी भी तरे का प्रतिशेट नहीं किया जाएगा आटकल 15 में हाली में लास्ट यर एक मूवी भी वनी थी और उस मूवी में यहाँ पे क्वैलिटी के बारे में सुरुआप में प्रेयंबल का भी दिखाया जाता है क्योंकि प्रेयंबल में भी समानता की बात है और उसके बाद discrimination जो भी वेद है इनाधारों पे नहीं किये जाएंगे यह भी समझाये गया है यहाँ पे सब clauses हैं और हर एक fundamental right में reasonable restrictions भी है पर जब हम यहाँ पे 15.1 की बात करें तो 15.1 में यह 5 basis हैं कि यहाँ पे इन आधार पे किसी भी तरह का विभेद नहीं किया जाएगा आर्टिकल जो 15.2 है वहाँ पे कहा गया है कि जो लोग मनुरंजन entertainment areas हैं like hotel, theater, तलाब, कुएं यादि इन सभी चीजों के बात की जाएं जो भी सार्जिनिक स्थान है इन जगहों पर किसी भी तरह का प्रतिशेद नहीं किया जाएगा उपरोगत आधार पर यानि जो यह 5 basis हैं तो किसी व्यक्ति को यह कहके नहीं रोखा जा सकता कि यह मंदिर है यहाँ पे महिलाओं का प्रवेश बरजित है या कुछ और अब यहाँ पे इसी आधार पे fundamental right के अंगेंस्ट आपको याद होगा लास्ट टाइम पे शबरी माला का काफी issue भी arise हुआ था तो यह जो basis हैं इन basis पे किसी भी तरह का discrimination नहीं किया जा सकता इसी तरह से 15.3 जो है वो कहता है कि यदि females और children बच्चों और महिलाओं को ले करके कोई कानून बनता है तो अनुशेत 15 जो है उस 15 के बाकी एक और दो आर्टिकल का उलंगन नहीं करता अर्थात महिलाओं और बच्चों के लिए सरकार चाहेगी तो उनके संडॉक्षन के लिए कुछ विशेश उपबंद कर सकेगी जो कि उपरोक्त अनुशेदों का उपरोक्त फंडमेंटल रायर्स का जो प्रतिशेद है वो नहीं माना जाएगा यानि कि female और children के लिए कुछ special provisions बनाए जा सकते हैं सिर्फ 15.4 है आर्टिकल 15.4 क्या कहता है यहां पर जो educational और social यानि समाजिक और educational point of view से पिछड़े हुए जो लोग हैं उनको मुख्य धारत में जोडने के लिए सरकार कुछ उपबंद कर सकती है reservation का आप इसे example मान सकती है इस तरह से हमने यहां पर कुछ important sub clauses देखे 15.5 भी काफी important है जो की educational जो areas है यानि कि जो private जैसे सैचलिक संस्थान है उनके संबंध में कुछ उपबंद निर्देशित करता है कि यदि पिछड़े वर्ग होंगे या अनसुची जाती जन जाती जो भी backward classes है उनको educational institutions में reservation दिया जाएगा तो इस तरह से यह article 15 था अब article 16 की बात करते हैं article 16 है equality of opportunity और equal opportunity in matters of public employment अर्थात जो लोगनी योजन है वहाँ अबसर की समता अब इस title का मतलब है कि लोगों को उनकी प्रतिभा और उनकी quality के basis पे equal opportunity दी जाए अब यहाँ पे article 15 में तो हो था जो 5 basis हमने देखे थे article 16 में यह article 16 में ही promotion जो reservation था उसकी भी बात की गई थी ओके नाव आर्टिकल 17 आर्टिकल 17 है evolution of untouchability यानि की अस्प्रेशिता का अन्थ साब शब्दों में छुआ छूत जो है उसको समाप्त करना इस article का शारांश है इसी के तहए तो 1955 में आजादी की कुछ दिनों के बाद ही civil protection right act बनाया गया civil protection अधिकार्नियम और उसको और मजबूती देते हुए 1989 में SCST act भी बनाया गया तो इस तरह से समाज में समानता आये लोगों के भी छुआ छूत खतम हो तो इसको पूरी तरह से खतम करने के लिए अस्प्रेशिता का अंत करने के लिए untouchability को हटाने का जो उपबंध है वो article 17 में रखा गया है आगे बात करते हैं article 18 की article 18 कहता है उपाधियों का अंत यानि की abolition of titles उपाधियों का अंत से ताथ पर यहां है कि आजादी की समय जब ब्रिटिशस हमारे देश में हुकूमत कर रहे थे और उसी समय पर जो पहले सी राजा महराजा थे वो उनका भी कहीं न कहीं देशी रियासतों में शाशन था महराज़ और अध्यराज और अधिराज इस तरह की जो उपाधियां है महराजा साहब राय बहादूर यह सबी उपाधियों का अंध कर दिया जाना चाहिए यदि कोई डिगरी की उपाधिया जैसे डॉक्टर हुआ या सेना की उपाधिया उनको रखा जा सकता है तो यह था आर्टिकल 18 अब आर्टिकल 19 की बात करें जो बहुत इंपोर्टिन्ट आर्टिकल है यहाँ पर प्रोटेक्शन की बात की गई है freedom of speech की बात की गई है यानि कि सतंतरिता की जो अधिकार है वो अनुशेद 19 से लेकर के 22 ता किंका प्रापधान किया गया है और आर्टिकल 19 काफी important आर्टिकल है इसमें six sub clauses भी हैं जिनको हम देखेंगे और आर्टिकल 19 में महत्पूर्ण बात यह है कि 19 में एक यहाँ पे sub clause था 19G और इस 19G को 44th amendment से 1978 में हटा दिया गया था जैसा कि हम जानते हैं कि 19G में जो था right to property था संपतिक अधिकार था और इसे मौलिक अधिकार से हटा करके legal right यानि विधिक अधिकार में शामिल कर दिया गया था यहाँ पे article 19 को देखेंगे आब हम article 19 में पहला जो point है वो क्या कह रहा है 19.1 All citizens shall have the right अब एक point कहेगा to freedom of speech and expression यानि 19.1 की बात की जाए तो यह कहता है कि प्रतेग व्यक्ति को अभी व्यक्ति की सतंतरता और भाशन का अधिकार है अब यहाँ पे जो exam में questions बनते हैं वो समानिता बनते हैं कि press of freedom क्या इसी का part है तो याद रखना है कि मूलता तो यह हमारे सम्विधान में शामिल नहीं था लेकिन सुप्रीम कोट की व्यक्ति के बाद press की जो freedom है वो 19.1 की ही अंतरगत अभी व्यक्ति की सतंतरता की अंतरगत रखी जाती है तो इस तरह से भारती नागरिकों को अभी व्यक्ति और व्यक्ति सतंतरता कादिकार दिया गया है आप 19.1 के एके बाद यदि हम 19.2 की बाद करें तो यहाँ पर है to assemble peacefully without arms यानि कि कोई भी जो व्यक्ति होगा वो एक जगे पर assemble हो सकता है एकत्रित हो सकता है शांती पूर्वक वहाँ पे बैठक कर सकता है बिना हथियारों के यहाँ पर यह ध्यान रखना है जो एक्जाम में पूछा जाता है कि प्रतेई व्यक्ति को यहाँ पर शाशन के यदि किसी नीती है तो इसकी आलोचनक अधिकार है यह शांति पूर्ण यहाँ पर जुलूस निकाल सकते हैं, प्रदर्शन कर सकते हैं लेकिन हरताल का अधिकार fundamental right नहीं है, right to strike हमारे fundamental right में समाहित नहीं है फिर article C कहते है to firm association और union जब संग बनेगा तभी लोग क्या करेंगे एक दूसरे की विचार को transmit कर पाएंगे उनका आवगमन हो पाएगा तो हमारे article 19C में संग बनाने की सुत्यंत्रता भी दी गई है और यहाँ पर याद रखना है खासकर कि 97th Constitution Amendment में से सहकारी संग यानि कि cooperative जो यहाँ पर union है, cooperative committees है, सहकारी समिती है उनको बनाने का अधिकार इसी 19C के अंतर गता हैगा नेक्स्ट है article 19D जब 19D की बात करते हैं तो यह है to move freely throughout the territory of India यानि भारत देश में आप कहीं भी जो भारती संग सीमा है उसके अंतरगत आप UP से बिहार, बिहार से बंबई, बंबई से मत्यप्रदेश, मत्यप्रदेश से तमिलनाडू, तिल्ली से तमिलनाडू कहीं भी सतंत्रता पूर्बक आवगमन कर सकते हैं तो कहीं भी आवजाही की पूरी सतंत्रता प्रतीग भारती नाकिक को है UP से बिहार जाने के लिए पासपोर्ट या वीजर नहीं चाहिए हम आराम से आजा सकते हैं अगला आर्टिकल है आर्टिकल 19E चिस में कहागे to recite and settle in any part of the territory of India अर्थाद भारत की किसी भी भाग में हम जा करके निवास कर सकते हैं कहीं भी जमीन खरीज सकते हैं अब तो जम्मु काश्मीर भी इसमें शामिल हो चुका है अगला जो भाग है हमारा वो है आर्टिकल 19F का to practice any profession or to carry on any occupation trade or business यानि हम किसी भी प्रकार की वेवसाइट किसी भी प्रकार का profession और trade अपना सकती हैं यानि कि कोई भी जो मनपसंद पेशा है उसको occupy कर सकता है और 19G जो है वो अब हटा दिया गया है यह हमने शुरॉत में 19 आर्टिकल को पढ़ती हुए देख लिया था अगला हमारा जो आर्टिकल है वो सतंत्रता के अधिकार यानि 19-22 के class में वर्ग में है आर्टिकल 20 इसका टाइटल है protection in respect of conviction for offenses दोश सिद्धी की संबंध में संरक्षन यहाँ तीन सब clauses में है एक कहता है यहाँ पर 21 की जब बात की जाए तो 21 क्या कह रहा है 21 कहता है protection from exposed fact to law कार्योत्तर विधियों से संरक्षन इसका simple समतलब यह है कि जिस समय किसी व्यक्ति ने कोई prime किया है उस समय का बना कानून ही उस पे लागू होगा यदि कोई कानून बाद में लागू होता है तो जो पहले कृत्ति किया गया है उस पे लागू नहीं होगा माल लिजे किसी ने कहीं से आम चुराए आम चुराने के लिए उसी यदि तीन महीने की सजा का प्रापधान है और अगले ही दिन यह प्रापधान बनता है यह आम चुराने के लिए दस महीने की सजा होगी तो याद रखने है कि उस व्यक्ति को केवल तीन महीने की सजा दी जाएगी ना कि दस महीने की क्योंकि उस समय जब उसने जो कृत्ति किया था उसके लिए कानून में तीन महीने की सजा का ही प्राबधान था इसी तरह से 22 क्या के 20 में जो 2nd provision में वो क्या कह रहा है यह कह रहा है दोहरे दंड से संडॉक्षन प्रोटेक्शन फॉर्म दे डबल जियो पार्टे यानि कोई एक ही काम के लिए किसी व्यक्ति को दो बार सजा नहीं दी जा सकती तीसरा अर्टिकल कह रहा है सेम के बुरुद्ध गवाही से संडॉक्षन यानि कोई भी व्यक्ति यदि कोई कृत्ति करता है तो उसको सेमते खिलाफ गवाही देनी के लिए बात भी नहीं किया जाएगा अगला हमारा बहुत ही महत्वोन आर्टिकल है अनुश्य 21 जो कि शायद पूरे संबिधान में सबसे ब्यापक छेत्र को अक्युपाय करता है सुप्रीम कोट ने लगवग काफी जो व्यक्थाई हैं वो अनुश्य 21 के तहती है अनुश्य 21 से प्रोटेक्शन ओफ लाइफ एंड परसनल लिबर्टी प्राण इवं देहिक सो तंत्रता प्राण इवं देहिक सो तंत्रता में आप इसका बहुत ही ब्यापक रूप है जिससे कि व्यक्ति को एक गरिमा मैं जीवन डिग्नेटी फुल लाइफ जो है उसे जीने के सभी जो आया में वो निधारित होते हैं यानि कि कोई भी व्यक्ति जो है वो यहाँ पर अनुश्य 21 के तहर एक गरिमा मैं जीवन जीने का दिकार सर्प्रेंट कोट से के सामनी याचना कर सकता है आर्टिकल 21 को हम और डिटेल में आगे पढ़ेंगे आर्टिकल 21 ये काफी इंपोर्टेंट है जिससे राइट टो एजुकेशन सिक्षा का दिकार कहा जाता है एटिस सिस्थ कॉंस्टिटुशन एमेंडमेंट में से 86 वे समिधान संशोधन से इस अनुशेद को जोड़ा गया है और प्राथमिक सिक्षा को अनिवारे किया गया है यानि 6 तो 14 इयर ओल्ड के जो भी बच्चे हैं उनको सिक्षा का अधिकार अपकंपलसरी है नाउ, next है हमारा इस freedom of right के category में last article, article 22 article 22 है protection against arrest and detention, गिरिफ्तारी और निरोद से सन्रक्षन गिरिफ्तारी और निरोद से सन्रक्षन से तत्पर रिख्या है कोई भी व्यक्ति यदि गिरिफ्तार किया जाता है तो नमबर वन उसे अपनी मन पसंद वकील को करने की सोतेंतरता होगी नमबर टू ट्वेंटिफोर आउर्स के अंदर उसे डिस्टिक मेजिस्टरेट के सामने पेश किया जाएगा या जो भी उपयुकत अधिकारी हो वहाँ पे और नमबर टू जो भी वहाँ पे अभिव्यूकत है उसे आर्टिकल टू टू के अंतरगर्थ यहाँ पे ध्यान रखना है उस व्यक्ति को एरिस्ट का रीजन यानि गिरिफ्तारी का जो कारण है उसे जानने की सतंतरता होगी तो यह है हमारा आर्टिकल टू अब यहाँ पर इन सभी फंडमेंटल राइट्स के लिए यह पूरी तरह से यहाँ पर असीमित नहीं हो यहाँ पर रिजनेबल रिस्ट्रिक्शन्स है यानि कि युक्ति युक्त पर जो यहाँ पर बंध है उनको अप्ला किये गए रिसनेबल रिस्ट्रिक्शन्स के मतलब कि यह दी कहीं भी देश की एकता, खंडता या किसी भी तरह का ऐसा प्रतीत होता है कि यह उसके अगेंस जा सकती है तो यहाँ पर रिसनेबल रिस्ट्रिक्शन्स भी सभी को बाउंट करने के लिए लगाए गया है तो यह को हमारा आर्टिकल 14 से लेकल कि 22 अब यहाँ पर हम इन शॉर्ट से रिवाइस करेंगे कि अभी हमने क्या देखा यहाँ पर हमने देखा कि हम भारती सम्विधान में अनिश्यत 12 से लेकर के 35 में जो फंडमेंटरल रैट्स हैं उनकी बात कर रहे हैं इस फंडमेंटरल रैट्स को मौलिक अधिकारों को भारती सम्विधान के भाग तीम में रखा गया हैं भाग तीम में हमने 12 से लेकर के आर्टिकल जो 32 है इसको 6 क्लास यानि 6 वर्गों में विभाचित किया है और यहाँ पर आज हमने देखा है आर्टिकल 14 से लेकर के आर्टिकल 22 जिसमें आर्टिकल 14 से लेकर के आर्टिकल 18 तक इक्वैलिटी यानि समानता की बात की गई है आर्टिकल 14 कहता है खानूनी समानता आर्टिकल 15 कहता है किसी भी तरे का विभेद नहीं हो समाज में और वो विभेद धर्म, जाति, मूलवंश, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर नहीं होना चाहिए आर्टिकल 16 कहता है सभी को बराबरी का अवसर मिलना चाहिए आर्टिकल 17 कहता है शुवा छूत खतम होनी चाहिए आर्टिकल 18 कहता है उपाधियों का अंत होना चाहिए तिये था 14-18 जो समानता की बात कर रहा था आर्टिकल 19-22 में हमने सतंत्रता की बात की स्वतंत्रता में सबसे महत्पूर आर्टिकल जो आर्टिकल 19 था उस 19 में हमने उसके उपवंधों को भी देखा है जो सब क्लाउजेज है 19A में अभिव्यक्ति और बाग्ति की स्वतंत्रता है 19B में एसेंबल, शांति पूर्बक, संगठित होने की स्वतंत्रता है आर्टिकल 19C में संग बनाने की स्वतंत्रता है आर्टिकल 19D में स्वतंत्रता पूर्बक कहीं भी आने जाने की स्वतंत्रता है देश के अंदर आर्टिकल 19E में कहीं भी भारत देश में निवास कने या बसने की स्वतंत्रता है 19.F में किसी बेवेवसाय और किसी भी जो पेशा है उसे अपमनानी की सतंतरता दी गई है इसी तरह से अनुश्यत 20 में जो यहाँ पे कन्विंशन फोर ओफेंसेस के लिए फ्रीडम दिया गया है आर्टिकल 21 में जो जीवन की सतंतरता है उसकी बात की गई है और यह जीवन का अधिकार हम इसे कह सकते हैं और आर्टिकल 22 में गिरिफतारी और जो निरोत है उससे संरुक्षन की सतंतरता दी गई है यानि कोई भी विव्यक्ती अपने गिरिफतारी का कारण जानेगा अपनी रोची के अनुसार वकील करेगा और 24 खंटे के अंदर उसे मेजिस्ट्रेट या उसके संकर्ष अधिकारी के समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा तो ये थे हमारे आर्टिकल्स का एक भाग जिसमें हमने इंपोर्टेंट आर्टिकल्स 14 तो 22 की बात की ओके एक्जामिनेशन में इनके जो टाइटल से वो तो याद ही रखनी है बाकी जो हमने अभी देखा था कि 19-A में ये याद रखना है कि फंडमेंटर राइट में राइट तो इस्ट्राइक यानि की हरताल का अधिकार शामिल नहीं है यैसे ही हमें याद रखना है कि यदि हम आर्टिकल 21 की बात करें तो राइट टू इन्फॉर्मेशन जो 2005 में आक्ट बना ये इसी के अंतरगत बनाया गया इसके अलावा याद रखना है 21-A में राइट टू एजुकेशन यानि की सिक्षा के अधिकार की बात की गई है निशुल के सिक्षा होनी चाहिए 6-14 वर्ष तक के बच्चों के लिए और यहाँ पे एक्जामनेशन में 19-A में ही याद रखना है कि प्रेस की स्वतंतरता को भी शामिल किया गया है फंडमेंटरोल राइट में फ्रेडम ऑफ स्पीच एन एक्स्परेशन में इस तरह से यह कुछ इंपॉर्टन चीजे हैं जो अलग से आपको दिमाग में बिठा के रुखनी है दो से तीन बार वीडियो देख लेना है ताकि आपको यह चीजे मेमराइज हो चाए और आप एक्साम में बैस्टर को फर्म कर पाए आप इरीना बगेल यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह की में पॉंटिंट अब्डेट्स में जोती रहे हैं